अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तों, कैसे आप सब? मैं हूं शबीना ठाकुर और आप देख रहे हैं Cooking with Shabin Ali। तो आज हम आपको बर्फ़ में जमे हुए chicken का तरीका बताएंगे। आप इसको 9 से 10 मिनट में बहुत ही आसानी के साथ खोल सकते हैं। तो सबसे पहले हम फ्रीज़र में से chicken को निकालेंगे। तो देखिए, तो यहाँ पर हमारा chicken जो है वो प्लास्टिक बैग में है, तो इसे हम निकाल लेंगे, प्लास्टिक बैग से अलग करेंगे। तो आप देख सकते हैं chicken पर पूरी बर्फ़ जमी हुई है और इसके ऊपर की सारी बर्फ़ भी पिघल जाएगी और सारा खून जो है इस पर जमा हुआ है वो भी बहुत ही आसानी से 9-10 मिनट में आसानी से साफ़ हो जाएगा। यहाँ पर हमने सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन लिए है और इसमें पानी डालना है। पानी इतना होना चाहिए कि chicken इसमें अच्छी तरह से डीप हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हमने एक बर्तन में पानी लिए है और इसमें ये 2 से 3 टेबलस्पून नमक डालेंगे और अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसमें ये जो chicken है इसे डाल देंगे। नमक हमेशा बर्फ़ को पिघालने में काम आता है। तो अब इसे हम ढक देंगे और 9 से 10 मिनट बाद आपको बताते हैं। तो 9 से 10 मिनट हो गए हैं, तो हम यहाँ पर ढक्कन हटा देते हैं और इसे चेक कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर अब हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए देखिए कितनी आसानी से ये गोश्त जो chicken है वो आसानी से बिल्कुल अलग हो जाते हैं। और वैसे तो आप इसे बहुत सारे तरीके होते हैं गोश्त को पिघालने के, लेकिन हम आपको यहाँ पर बिल्कुल आसान तरीका बता रहे हैं। जैसे कि कभी-कभी इसे हम गर्म पानी के अंदर भी रख कर खोल सकते हैं, या तो आप इसे ओवन में रखें तो ये तब भी ये खुल जाते हैं। लेकिन यह हम आपको इसका कलर बिल्कुल वैसे का वैसा रहना चाहिए, तो इसीलिए हमने ये बिल्कुल आसान तरीका आपको बताए हैं। तो ये बहुत ही आसानी से 9-10 मिनट में खुल जाते हैं। तो जब भी कोई मेहमान आए तो आप इसे 10 मिनट पहले रख ले, तो ये फ़ौरन बनाने के लिए बिल्कुल आसान तरीका है। तो आप भी इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए सारा खून भी निकल गया है, पूरा साफ़ हो गया है हमारा chicken। तो इस पानी को भी हम फेंक देंगे और यहाँ पर हम ये दूसरा पानी लेकर इसे अच्छे से धो लेंगे। तो हम हमारा ये chicken बहुत ही ज़बरदस्त सा देखिए साफ़ हो गया है। तो 9-10 मिनट में बहुत ही आसान तरीका है, तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से बहुत ही बेस्ट और बहुत ही आसानी से chicken को खोल सकते हैं। तो अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। तो ये हमने देखिए दूसरा पानी लिए है और दूसरे पानी से भी इसे अच्छे से धोकर निकाल लेंगे। तो इसी तरह से आप भी ट्राई कर सकते हैं।
बहुत ही आसान तरीका है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो ये बहुत ही आसान टिप्स है आपके लिए तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और ये टिप्स आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक और मज़ेदार टिप्स या रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।